हेलो एवरीवन, आज है सेकंड जून और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड के बारे में। देखिए, हैप्पीएस्ट माइंड के शेयर में अगर हम देखें तो भैया बहुत बड़ा करेक्शन हमने देखने को मिला है, 50% तक शेयर टूट चुका है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि खरीदारी के मौके हैं कि नहीं और है तो कहां पर है, और एक ब्रोकरेज फर्म की एक बड़ी कमेंट्री भी आई है और उसको लेकर भी हम यहाँ पर डिस्कस ज़रूर करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो नौ सौ पचहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है हैप्पीएस्ट माइंड का शेयर, हल्की सी गिरावट है। कल एक बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ी थी इसने, कल नौ सौ पाँच से एक ही झटके में नौ सौ नब्बे रुपये तक गया था। दस प्रतिशत की तेज़ी कल हमें हैप्पीएस्ट माइंड में देखने को मिल गई थी, दस से ग्यारह परसेंट की तेज़ी थी कल, काफ़ी बड़ी रफ्तार पकड़ी थी कल इसने, लेकिन आज करेक्शन आया है यहाँ पर। और एक महीने में देखो तो एक परसेंट का ही ग्रोथ है। इससे पहले भी शेयर हजार रुपये पर गया था, टूट के वापस बिखरा आठ सौ साठ पे पहुंचा, वापस साढ़े नौ सौ तक गया, टूट के वापस बिखरा आठ सौ चालीस पर आया, दोबारा पहुंचा नौ सौ नब्बे रुपये के आसपास, अब वापस ये टूट रहा है। इवन एक साल का भी अगर हम ग्राफ देखें तो दस प्रतिशत का ग्रोथ जरूर है। आप देख सकते हैं कि जो इसने हाई बनाया था वो पंद्रह सौ रुपये से भी ऊपर का हाई बनाया था, और जो तेजी भी आई थी ना वो एक ही महीने में बड़ी रफ्तार आ गई थी यहाँ पर। अगर आप देखने की कोशिश करो तो अठारह जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन को ये नौ सौ रुपये का शेयर था और एक ही महीने के अंदर उन्नीस जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ये पंद्रह सौ छब्बीस का हो गया। तो एक ही महीने में बहुत बड़ा ग्रोथ था। उसके बाद गिरावट आई, बाउंस बैक भी कोशिश करी, लेकिन उसके बाद लगातार सितंबर महीने से ये टूट ही रहा है। और इवन काफ़ी बड़ी गिरावट हमने तब देखी जब आईटी कंपनियों में एक बहुत बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली और ये टूट के बिखर रहा है। बाउंस बैक करने की कोशिश भी करी लेकिन वापस टूट रहा है। देखो अगर आप देखो तो जब कंटिन्यूसली ये टूट रहा था, ठीक है, और शेयर पहुंचा था नौ सौ पचास के करीब, बाउंस बैक की कोशिश करी थी, लगता था कि बहुत बड़ी रफ्तार आ जाएगी, ग्यारह सौ पचास रुपए तक भी गया था ये, लेकिन बाद में हुआ क्या, वापस ये टूट गया। देखो आईटी कंपनी में डेफिनेटली गिरावट है, अभी के लिए जो छोटी कंपनी है उस पर प्रेशर ज़्यादा बन रहा है, और हैप्पीएस्ट माइंड में प्रेशर इसीलिए भी क्योंकि इसने बहुत कम वक्त में बहुत बड़ी रफ्तार दिखा दी थी। अगर आप देखने की कोशिश करो तो जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन से लेकर साढ़े तीन सौ रुपये का शेयर था उस वक्त, और तब से लेकर जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, मतलब कि छः महीने के अंदर साढ़े तीन सौ रुपये का शेयर पंद्रह सौ रुपये तक चला गया। और जाहिर सी बात है अब उन कंपनियों में ज़्यादा गिरावट है जो बहुत ही कम वक्त में बड़ी रफ्तार दिखा चुके थे। कोविड के वक्त अगर आप देखो, मतलब दो हज़ार बीस अक्टूबर में, सितंबर अक्टूबर में ये साढ़े तीन सौ रुपये का शेयर था और लंबे समय तक उसी के आसपास रहा भी, ठीक है, लंबे समय तक रहा ये, और जब फटा तो बड़ी रफ्तार पकड़ी। अब लगातार ये टूट रहा है और ये हम कह सकते हैं कि डाउन डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में अभी ये देखने को मिल रहा है और जब तक हज़ार रुपए के ऊपर डिसाइसिव सपोर्ट नहीं बनाता है तब तक यहाँ पर कुछ भी कहना मुश्किल है। लेकिन कंपनी बहुत अच्छी है, ठीक है। अगर खरीदारी के मौके नीचे के लेवल पर मिलेंगे तो डेफिनेटली बाय किया जा सकता है और कौन सा लेवल होगा वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। Happiest Minds को लेकर अगर आप देखो तो मिड कैप शेयर है, मिड कैप IT company है। चौदह हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम पाँच लाख का ही है, बहुत कम वॉल्यूम है। कल जब इतनी बड़ी तेजी थी यहाँ पर तो तैंतीस लाख का वॉल्यूम देखने को मिला था, काफ़ी बड़े वॉल्यूम्स कल यहाँ पर आए थे। कंपनी के रिजल्ट्स की बात करें तो तीन सौ करोड़ का इनका रेवेन्यू हुआ है मार्च क्वार्टर में और जो प्रॉफिट है वो 52 करोड़ का है, जो ज़्यादा इसीलिए भी है क्योंकि पिछले साल सिर्फ 36 करोड़ का प्रॉफिट था। तो देखो कंपनी के प्रॉफिट ज़्यादा नहीं है, कंपनी के प्रॉफिट कम है, कंपनी के रेवेन्यू कम है, लेकिन कंपनी का जो फ्यूचर है, कंपनी जिस स्पेस में काम करती है, जो काम करती है, वो माना जा रहा है कि आने वाले दौर में एक गेम चेंजर साबित हो सकता है। यहाँ पर Happiest Minds को लेकर अगर हम देखें तो के आर चौकसी ब्रोकरेज फर्म की खरीदारी की कमेंट्री थी और तेरह सौ रुपये का टारगेट था, लेकिन ये मई में सोलह मई का टारगेट है, ठीक है, और आज सेकंड जून हुई है, तब से लेकर अब तक शेयर काफ़ी टूट भी चुका है। हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीद, sorry hundred percent user according to Money Control user खरीदारी करने की बात कर रहे हैं। देखो पहली चीज़ तो मेरी ये है कि मैं इस लेवल पर बेचने की सलाह नहीं दे रहा हूँ, लेकिन, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि यहाँ से बड़ा बाउंस बैक आ जाएगा, क्योंकि हमने दो बार यहीं से गिरावट देखी भी और अगर आप शेयर को देखो तो डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में है, ठीक है, लेकिन एक लेवल ऐसा भी आएगा इस डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में जहां ये थोड़ा सा सपोर्ट बनाने की कोशिश करेगा और दोबारा एक बाउंस बैक की तरफ भागने की भी रफ ये कोशिश ज़रूर करेगा। अगर हम बात करने जाए विजय धन धनोटिया की, जो लीड टेक्निकल रिसर्च है यहाँ पर capital via global research firm में, उनकी कमेंट्री ये है Happiest Minds को लेकर खरीदारी की सलाह दी है उन्होंने, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने एक कंडीशन भी जोड़ी है यहाँ पर। उन्होंने ये भी कहा है कि 50% तक ऑलमोस्ट करेक्ट हो चुका है ये शेयर, और however considering global IT tech stocks there was a good recovery in Indian mid cap stocks as well as Happiest Mind was one of them. On Wednesday we saw 10% jump, मतलब कल हमने 10% का जंप देखा, although it's trading near its resistance level. अभी इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है वो हज़ार रुपये का है, ठीक है, वहां पर जाने के बाद इसने गिरावट दिखाई है, तो जब तक अपने इस रेजिस्टेंस लेवल से ऊपर सस्टेन नहीं करता है तब तक कुछ भी कहना मुश्किल है, लेकिन अगर सस्टेन कर जाता है तो आने वाले दौर में 1040 से लेकर 1070 रुपये तक के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। मेरी कमेंट्री यहाँ पर कुछ और है, ठीक है, मैं क्या कह रहा हूँ उसको समझने की कोशिश करें, लेकिन उससे पहले अगर आप इनके नतीजे के ऊपर देखेंगे तो देखो ग्रोथ तो बढ़िया है। इनका रेवेन्यू जो 2018 फाइनेंशियल ईयर में 445 करोड़ था, 19 में 590 करोड़ रहा, 20 में 700 करोड़ रहा, 21 में 760 करोड़ रहा और 22 में 1033 करोड़ रहा। तो रेवेन्यू में लगातार ग्रोथ आ रही है जो बहुत अच्छे संकेत है। और प्रॉफिट की जहां तक बात करें तो प्रॉफिट में और बड़ी ग्रोथ है।
2018 में इनको 13 करोड़ का लॉस हुआ था, चार, 2019 में 4 करोड़ का मुनाफा, फिर 73 करोड़ का प्रॉफिट, फिर 161 करोड़ का प्रॉफिट, अब 186 करोड़ का प्रॉफिट। तो भैया ईयर ऑन ईयर ग्रोथ है और ग्रोथ रेवेन्यू में भी है और प्रॉफिट में भी हमें देखने को मिल रही है। Happiest Minds में अगर आप देखो तो खरीदारी करने का सही मौका है, क्वेश्चन ओवरबोट जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। 100% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, लेकिन ये महंगा है, 78 का पी है इसका, जबकि सेक्टर पी 26 है, तो महंगा है ये अभी के लिए। उसके पीयर से अगर हम कंपेयर करते हैं, मतलब उनके कंपटीटर से अगर हम कंपेयर करते हैं, तो टाटा कंसल्टेंसी सर्विस TCS उसका 32 का पी है, इसका 78 का है। इन्फोसिस का 28 का पी है, इसका 78 का पी है। HCL टेक का 20 का पी है, इसका 78 है। विप्रो 21 के पी पर ट्रेड कर रहा है, टेक महिंद्रा 20 के पी के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो ये बड़े बड़े दिग्गज कंपनियों से भी ज़्यादा महंगे रेशियो पर ट्रेड कर रहा है अभी ये, तो ये अच्छा संकेत तो नहीं है, पहली चीज़। Happiest Minds को लेकर मैं बात करूँ, होल्डिंग्स के बारे में अगर हम बात करें तो 53.26% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 1.03% म्यूचुअल फंड के पास है, 0.45 डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 6.29 एफआईएस के पास है, 38.97% की होल्डिंग रिटेल और अदर पार्टीज के पास देखने को मिल रही है। देखो रिटेल बहुत बड़ी क्वांटिटी यहाँ पर लेकर बैठे हैं, 27.38% की बहुत बड़ी होल्डिंग है उनके पास। जबकि अगर आप बाकी कंपनियों से कंपेयर करो, जो बाकी बड़ी कंपनीज है, चाहे विप्रो हो, इन्फोसिस हो, वो उससे कंपेयर करो, HCL से कंपेयर करो और TCS से कंपेयर करो, काफ़ी लोग कहेंगे कि कंपैरिजन सही नहीं है उनके साथ, लेकिन फिर भी उन्हीं के प्राइस रेंज पे ट्रेड कर रहा है ये, तो कंपैरिजन करना पड़ता है, यहाँ पर बनता भी है। तो वहां पर हम ये देखते हैं कि बड़े बड़े फंड हाउसेज के पास बड़ी होल्डिंग है, प्रमोटर के पास बड़ी होल्डिंग है, रिटेल वालों के पास कुछ भी नहीं है, मतलब बहुत कम होल्डिंग देखने को मिलती है हमें। और यहाँ पर रिटेलर ज़्यादा क्वांटिटी लेकर बैठे हुए हैं। रिटेल इन्वेस्टर वो इन्वेस्टर होते हैं जो ज़्यादातर अपने पोर्टफोलियो को मतलब चेंज करते रहते हैं। जो बड़े लोग होते हैं वो चेंज नहीं करते हैं, वो लंबे समय तक रहते हैं। और वॉल्यूम ट्रेड यहाँ पर अगर हल्का सा भी पैनिक देखने को मिलता है तो रिटेल इन्वेस्टर बेचते हैं अपने शेयर्स को, जबकि बड़े फंड हाउसेस बेचते नहीं है, रखते हैं अपने पोर्टफोलियो में। तो ये एक कंसर्न आप ज़रूर ऑब्जर्व कर सकते हैं Happiest Minds को लेकर। अगेन मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं है यहाँ पर, ठीक है, बाइंग की रिकमेंडेशन मेरी नहीं है, लेकिन अगर तेज़ी आती है ग्यारह सौ रुपये के आसपास पहुंचता है, अगर अगर आती है तो चांसेस थोड़े से कम है, लेकिन अगर आती है तो और तो मेरे हिसाब से यहाँ पर प्रॉफिट लेने के मौके बनेंगे आपके लिए। और दूसरी बात, नौ सौ पचहत्तर रुपये पर मैं इसीलिए भी नहीं बेट करूँगा यहाँ पर, क्योंकि मुझे लगता है काफ़ी महंगा है ये शेयर अभी के लिए। और मार्केट में अगर थोड़ा सा और पैनिक आता है तो यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट हमें और फर्दर देखने को मिल सकती है, क्योंकि अगर मैं क्योंकि अगर मैं इसके चार्ट को ऑब्जर्व करूँ तो ये लगातार डाउनवर्ड्स में है। बीच बीच में आप देखो तो जब भी इसने बाउंस बैक दिखाया था तो टूटा था। डेफिनेटली कई सारी इवेंट्स प्ले हुई है यहाँ पर, ठीक है, कई सारी इवेंट्स प्ले हुई है, लेकिन जब भी बाउंस बैक दिखाया टूटा है ये। जब तक डिसाइसिव सपोर्ट किसी एक लेवल पर नहीं बनता है तब तक खरीदारी के मौके नहीं है। डेफिनेटली नीचे के, ले, के लेवल पर खरीदारी के मौके मिलेंगे, लेकिन एक सपोर्ट बनना चाहिए, डिसाइसिव सपोर्ट बनना चाहिए जहां से खरीदारी के संकेत भी नजर आए। और अभी वो अभी वो सपोर्ट किसी लेवल पर नजर नहीं आ रहा है और इसीलिए मैं कहूंगा कि जल्दबाजी मत करिएगा Happiest Minds में, वेट करिए तो ज़्यादा फायदे में रहेंगे। जल्दबाजी करने जाएंगे तो किसी एक लेवल पर फंस के रह जाएंगे। डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में तेज़ी आएगी, लॉन्ग टर्म में और भागेगा ये ऊपर, लेकिन अभी शॉर्ट टर्म में अभी और गिरावट यहाँ पर देखनी बाकी है। और कल जो 10% की तेज़ी इसने दिखाई थी तो अभी एक दिन आज गिरावट भी रहेगी और हो सकता है कि मंडे को भी गिरावट रहे। जो 10% इसने इससे पहले भी अगर आप देखो तो आप देख सकते हैं कि इससे पहले भी अगर आप इसके चार्ट को ऑब्जर्व करो यहाँ पर, तो इससे पहले भी एक दिन में ऐसी तेज़ी हमें देखने को मिली थी। 11 मार्च को अगर आप देखो, 11 मार्च 2022 को देखो तो एक हज़ार सत्रह रुपये का शेयर था और एक ही झटके में अगले दिन ये पहुंच, मतलब 14 को ये पहुंच गया। जब जब मार्केट खुला मंडे को तो ये सीधा पहुंच गया 1119 पर। 100 रुपये की तेज़ी दिखाई दी, 102 रुपये की तेज़ी थी ये, ठीक है। तो ऐसी तेज़ी पहले भी आई थी, लेकिन उसके बाद हमें गिरावट भी देखने को मिली। दोबारा ऐसी तेज़ी बनी भी थी बाद में, लेकिन दोबारा हमें गिरावट देखने को मिली। तो एक दिन की तेज़ी पर मैं भरोसा नहीं करूंगा, मैं वेट करूंगा कि कोई डिसाइसिव यहाँ पर एक सपोर्ट बनना चाहिए और जब तक वो नहीं बनेगा तब तक अभी के लिए मैं इसको अवॉइड करूंगा। वीडियो को यहीं पर एंड करता हूं। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और Happiest Minds के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.